C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का आठवां सबक।
सबक नंबर आठ, Chiddu, मुसन्निफ Dr Zakir Hussain. सफ़ा नंबर पैंतालीस।
एक छोटा सा लड़का था, उसका नाम था Chiddu. उस लड़के की ये आदत थी कि जब किसी को कोई काम करते देखता तो झट कहता,
मैं भी यही करूँगा, मैं भी यही करूँगा।
बस दिन भर यही मैं भी मैं भी करता रहता था। कभी खिड़की में से देखता कि कोई सड़क पर घोड़े पर सवार जा रहा है तो कहता,
मैं भी सवार होऊँगा, मैं भी सवार होऊँगा।
बाग में खेलने जाता और झाड़ी में से कोई चिड़िया फुर से उड़ती तो ये कहता,
मैं भी उड़ूँगा, मैं भी उड़ूँगा।
उसके घर से कुछ दूर एक तालाब था। उसके किनारे खेलने जाया करता और नन्ही नन्ही मछलियों को पानी में तैरते देखता तो कहता,
मैं भी तैरूँगा, मैं भी तैरूँगा। सफ़ा नंबर छियालीस।
एक दिन ऐसा हुआ कि उसके माँ-बाप कहीं बाहर गए। बहन किसी काम से खेत पर गई थी। ये घर में बिल्कुल अकेला था। एक घोड़ा सफेद जैसे बुर्राक उसके सामने आकर खड़ा हो गया। घोड़े पर एक सुनहरा खूबसूरत जीन कसा हुआ था।
सफ़ा नंबर सैंतालीस।
घोड़ा कुछ देर तो गर्दन झुकाए खड़ा रहा, फिर अपने दोनों अगले पांव मोड़कर घुटनों के बल झुक गया और Chiddu से कहा, आओ बैठ जाओ। फिर क्या पूछना था, Chiddu तो मारे खुशी से फूले ना समाता था। झट कूद कर सुनहरे जीन पर बैठ गया और लगा चिल्लाने।
<laughs> मैं तो घोड़े पर सवार हो गया, मैं तो घोड़े पर सवार हो गया।
बाहर खेत की मेड़ पर Chiddu की बहन मुन्नी बैठी थी। उसने भाई को घोड़े पर सवार देखा तो चिल्ला उठी।
अरे Chiddu, Chiddu, किधर चले?
Chiddu बोला,
हम तो दुनिया देखने जाते हैं। <laughs>
ये कहकर उसने घोड़े के एक चाबुक रसीद किया और घोड़ा ऐसा उड़ा जैसे हवा जाती है। पहले तो एक बड़ा सा मैदान पड़ा, उस पर घोड़ा सरपट दौड़ता हुआ निकल गया। फिर एक बहुत ऊंचे पहाड़ पर चढ़ा और दूसरी तरफ से उतरकर एक घने जंगल में पहुंचा।
जंगल खत्म हुआ तो हरे हरे खेत आए। हर तरफ़ खेती लहलहा रही थी और लाल नीले फूल खिले हुए थे। खेतों से निकले तो फिर एक जंगल आया। उसके पेड़ सब बहुत छोटे छोटे थे और ऐसे घने कि उसमें से गुजरना मुश्किल था, मगर उस घोड़े के सामने सब कुछ आसान था। उसे भी तय कर लिया। फिर एक रेत की दीवार आई। घोड़ा इस पर भी चढ़ा, मगर पाँव धंस धंस जाते थे, इसलिए तेज़ी जरा कम हो गई। रेत की दीवार खूब चौड़ी थी। ऊपर पहुँचे तो देखा कि नीचे समंदर लहरें मार रहा है। जहाँ तक नज़र जाती है, पानी ही पानी था, सब नीला ही नीला। घोड़े ने कहा, अब मुझसे नहीं चला जाता, मैं आगे नहीं जा सकता, बस अब उतरो, मियाँ Chiddu, उतरो। Chiddu ने कहा,
वाह, मैं तो और आगे चलूँगा, और आगे, और आगे।
ये सुनकर घोड़ा इस ज़ोर से उछला कि मियाँ Chiddu धड़ाम से आगे आन पड़े और रेत की दीवार पर से ऐसा लुढ़के कि सीधे समंदर में गिरकर डुबकियाँ खाने लगे। एक लाल सुनहरी मछली जल्दी जल्दी तैर के ऊपर आई और उसकी टांगों के बीच में आकर ठहर गई। Chiddu को जरा सहारा मिला तो उन्होंने अपना बदन ऊपर को उठाया और कहा,
आहा, मैं तो फिर सवारी करूँगा।
मछली बोली,
नहीं मियाँ, सवारी नहीं करोगे, तैरोगे। हाँ हाँ हाँ, तैरूँगा, ये तो और भी अच्छा है।
अब इस मछली के सहारे Chiddu मियाँ ने समंदर में तैरना शुरू किया।
सफा नंबर अड़तालीस।
चारों तरफ़ से नन्ही नन्ही चमकती हुई मछलियाँ आ आकर जमा होने लगीं। Chiddu को तैरता देखकर उन्होंने हंसना और नाचना शुरू किया। उधर से दरियाई चिड़ियों ने एक दूसरे से चिल्ला चिल्लाकर कहना शुरू किया।
अरे जरा देखो तो, जरा देखो तो, Chiddu किस मज़े से तैर रहा है। अरे अरे देखो तो, हाँ हाँ देखो तो जरा।
तैरते तैरते जब दूर निकल गए तो एक जहाज़ मिला। जहाज़ पर Chiddu का बाप था। चारों तरफ़ Chiddu को देखता और हर एक से पूछता था, भाई, तुम्हें तो दिखाई दिया हमारा Chiddu? Chiddu ने जो बाप की आवाज़ सुनी तो चुपके से मछली से कहा,
अरे गोता लगाओ जल्दी से गोता, नहीं तो वो देख लेंगे। सफा नंबर उनचास।
मछली ने ऐसा गहरा गोता लिया कि समंदर की तह को पहुँची। वहाँ तरह तरह की सीपियाँ थीं रंग बिरंग के घोंगे थे और ऐसे ऐसे दरख्त कि Chiddu ने कभी देखे भी ना थे। Chiddu ने जो आँखें फाड़ फाड़ कर देखना शुरू किया तो आँखों में पानी भर गया और चीखे।
आ, आ, बस बस अब ऊपर चलो ऊपर मेरा दम घुटता है।
मछली ऊपर निकली और Chiddu ने पानी से सर निकाला ही था कि एक बड़ा सा परिंदा ऊपर से आया। कुछ काला, कुछ सफ़ेद, और उसने Chiddu को चोंच में उठा लिया और अपने पर खूब फैलाकर उसे हवा में उछाला और अपनी पीठ पर बैठा लिया। Chiddu चिल्लाया,
आ आ आ अब तो मेरे पर हो गए मैं तो उड़ूँगा मैं तो उड़ूँगा।
सफ़ा नंबर पचास।
ये परिंदा ऊँचा उड़ता ही चला गया। रुकने का नाम ही ना लेता था। उधर सूरज बराबर नीचा होता जाता था और आखिर को बिल्कुल गायब ही हो गया। Chiddu के करीब से एक औरत गुजरी जो बड़े बड़े निहायत ढीले, बिल्कुल काले कपड़े पहने हुए थी। ये रात थी और ऊपर से ज़मीन को जा रही थी, लेकिन परिंदा और Chiddu थे कि ऊपर ही ऊपर चले जाते थे और उड़ते उड़ते चाँद और तारों की बस्ती में पहुँच गए। नन्हे नन्हे चमकते हुए तारों ने कहा,
मियाँ Chiddu सलाम। कहाँ से आते हो? अब तो बहुत देर हो गई है तुम्हारे तो सोने का वक्त है।
मगर Chiddu ने कहा,
मेरे सोने का? मैं तो उड़ूँगा ऊपर चले ही जाऊँगा ऊपर। मैं तो आसमान के अंदर जाऊँगा और देखूँगा कि ये सूरज दूसरी तरफ़ से कैसे निकलता है।
सफ़ा नंबर इक्यावन।
सितारे खूब खिलखिलाकर हंसे, ऐसे कि ये झिलमिल झिलमिल कर रहे हों। और परिंदे ने कहा कि तुम तो आसमान में जाना चाहते हो, वहाँ तो मैं भी नहीं जा सकता। तुम्हें ऐसे ही जाना हो तो बादलों के साथ जाओ, मैं अब आगे नहीं जाता।
अच्छा तो मैं बादलों के साथ जाऊँगा। चलो मुझे बादलों के पास ले चलो। बस चलो जल्दी चलो चलो।
परिंदे ने अपना रुख मोड़ा, सीधे हाथ की तरफ़ से कुछ बादल आ रहे थे, उनकी तरफ़ चला। उसे देखकर एक काला काला बादल भी उसकी तरफ़ लपका और करीब आकर Chiddu को गोद में ले लिया। उसकी गोद बड़ी ठंडी थी, ऐसी नर्म जैसे हलवा।
बादल Chiddu को लेकर जो चला तो Chiddu को ऐसा लगा कि जैसे उसके गालों पर दो बूंदें गिरीं, दो बड़ी बड़ी गर्म गर्म बूंदें। Chiddu कुछ उदास सा हो गया और कहने लगा,
ये तो ऐसे मालूम होते हैं जैसे मेरी माँ के आँसू हों।
बादल ने बताया कि हाँ हाँ बेटा, तेरी माँ के आँसू हैं। वो तुझे ढूंढते ढूंढते थक गई थी और एक जगह बैठी रो रही थी कि मैं पास से गुजरा तो मैं ये दो आँसू साथ लेता आया। अब उदास मत हो, उन्हें पोंछ डालो, हम बस अब आसमान में पहुँचते ही हैं। मुँह हाथ खूब साफ़ होने चाहिए। वहाँ फरिश्तों का पहरा है। गंदे आदमी को अंदर नहीं आने देते। ये बातें सुनकर Chiddu ने रोना शुरू किया और इतना रोया इतना रोया कि हिचकी बंध गई। वो बादल से सिसक सिसक कर कहने लगा।
नहीं, मैं आसमान में अब नहीं जाऊँगा। मैं अब सूरज को भी नहीं देखूँगा। मुझे अब कुछ दरकार नहीं। मुझे तो घर ले चलो। मैं अपनी माँ के पास जाऊँगा, बस। हाँ।
Chiddu ने ये कहा ही था कि बादल बड़ी तेज़ी से नीचे को चला। सब देखते के देखते ही रह गए, ये जा, वो जा। और एक जगह खूब नीचे पहुंचकर बादल ने Chiddu को गोद से नीचे डाल दिया। ये धम से एक चमेली के पेड़ के पास गिरा। उसने जो आँख खोली तो देखा कि माँ दोनों हाथों से चमेली की शाखें हटा रही है। खुशी से बाँछें खिली हुई हैं और चिल्ला रही है।
अरे लोगों देखो, मेरा Chiddu ये है, मेरा Chiddu ये है। सफ़ा नंबर बावन।
इसी वक्त सूरज भी ऊपर से निकला और चमेली की टहनियों में से झाँक कर उसने Chiddu का मुँह देखा और कुछ इस तरह मुस्कुराया कि उसका सारा चौड़ा चकला चेहरा इस मुस्कुराहट से दमकने लगा।
सफ़ा नंबर तिरपन।
मानी याद कीजिए। झाड़ी,
कांटों भरे छोटे-छोटे दरख्त।
बुर्राक,
सफ़ेद घोड़े जैसी एक सवारी जिस पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का सफ़र किया था।
जीन,
घोड़े की पीठ पर कसा जाने वाला मज़बूत और मोटा कपड़ा या चमड़े का पट्टा।
चाबुक,
कोड़ा, हंटर।
दरकार,
ज़रूरत, हाजत।
रसीद,
वसूली का कागज़।
सरपट दौड़ना,
बहुत तेज दौड़ना।
लहलहाना,
झूमना, हवा से हिलना।
अजीब,
अनोखा, निराला।
लहरें,
मौजें।
गोता,
डुबकी।
सीप,
सदफ, दरिया में पाया जाने वाला एक सख्त किस्म का खोल जिसके अंदर से मोती निकलता है।
घोंघा,
दरिया या समंदर में पाया जाने वाला एक कीड़ा, मंदिरों में बजाया जाने वाला शंख इसी कीड़े का खोल होता है।
झिलमिल झिलमिल,
टिमटिमाहट, जगमगाहट।
रुख,
तरफ़, सिमत, जानिब, चेहरा।
हिचकी बंधना, मुहावरा,
ज़्यादा रोने से सांस का रुकने लगना, हिचक हिचक कर रोना।
सिसक सिसक कर रोना,
आवाज़ दबा कर रोना।
चमेली,
एक खुशबूदार फूल का नाम जिसे फारसी में यास्मीन कहते हैं।
शाखें,
शाख की जमा टहनियाँ डालें।
दमकना।
चमकना, तमतमाना।
सफ़ा नंबर चौवन। सोचिए और बताइए। सवाल एक।
Chiddu किस किस्म का लड़का था?
सवाल दो।
घोड़े से मिलकर Chiddu क्यों खुश हुआ?
सवाल तीन।
Chiddu घोड़े पर सवार होकर कहां-कहां से गुजरा?
सवाल चार।
घोड़े के लिए रेत पर चलना क्यों दुश्वार था?
सवाल पाँच।
Chiddu ने समंदर की सैर कैसे की?
सवाल छः।
काले कपड़े पहने हुए औरत कौन थी और कहाँ जा रही थी?
सवाल सात।
पानी से सर निकालते ही Chiddu के साथ क्या वाकया पेश आया?
सवाल आठ।
परिंदे के रुख मोड़ते ही Chiddu को गोद में किसने उठा लिया?
सवाल नौ।
दो गर्म गर्म बूंदें किसको कहा गया है?
सवाल दस।
बादल ने Chiddu को आँसू के बारे में क्या बताया?
सवाल ग्यारह।
Chiddu की रोते रोते हिचकी क्यों बंध गई और उसने क्या ख्वाहिश ज़ाहिर की?
सवाल बारह।
Chiddu ने आँखें खोलीं तो उसने क्या देखा?
दिए हुए लफ्जों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तालाब,
खूबसूरत,
सवार,
रुख,
परिंदा,
दरकार,
पहरा।
चौड़ा चकला,
सफ़ा नंबर पचपन। कॉलम अलिफ से कॉलम बे को मिलाकर मुहावरे मुकम्मल कीजिए। कॉलम अलिफ सरपट,
कॉलम बे, बंधना,
कॉलम अलिफ बाँछें,
कॉलम बे, मारना,
कॉलम अलिफ आँखें,
कॉलम बे, फूले ना समाना,
कॉलम अलिफ मौजें,
कॉलम बे, खिलना,
कॉलम अलिफ खुशी से,
कॉलम बे, दौड़ना,
कॉलम अलिफ सिसकियाँ।
कॉलम बे, बंद होना।
दिए हुए जुमलों को कहानी की तरतीब से लिखिए। एक,
कोई चिड़िया फुर से उड़ती तो ये कहता, मैं भी उड़ूँगा।
दो, एक छोटा सा लड़का था, उसका नाम था Chiddu.
तीन, Chiddu तो मारे खुशी के फूला ना समाता था।
चार, घोड़े पर एक सुनहरा खूबसूरत जीन कसा हुआ था।
पाँच, समंदर में गिरकर ये डुबकियाँ खाने लगे।
छः, घोड़े ने कहा, अब मुझसे नहीं चला जाता।
सात, उसका सारा चौड़ा चकला चेहरा इस मुस्कुराहट से दमकने लगा।
आठ, माँ दोनों हाथों से चमेली की शाखें हटा रही थी। अमली काम।
इस सबक में मनाजिर फितरत का इजहार जगह-जगह मुख्तलिफ़ अंदाज से किया गया है, जैसे खेती लहलहा रही थी, लाल नीले फूल खिले हुए थे, समंदर लहरें मार रहा था। इसी तरह आप भी कम से कम पाँच फिक्रे लिखिए।
सफ़ा नंबर छप्पन। गौर करने की बात।
इस सबक में कहीं-कहीं खुशी के इजहार के लिए हो हो हो, आ हा हा हा, हो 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 जैसे कलमात इस्तेमाल हुए हैं। इन्हें कलमाए निशात कहते हैं। इसी तरह अफसोस या गम के इजहार के लिए उफ, हाय, ओह, आह जैसे कलमात इस्तेमाल होते हैं। इन्हें कलमाए तासुफ कहते हैं।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का आठवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक नौ आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.